के परिजनों में खुशी की लहर है। जयभान सिंह पवैया के ग्वालियर वापसी पर धूमधाम के साथ उनके स्वागत की तैयारी की जा रही है।
बाबरी विध्वंस मामले में 28 साल बाद कोर्ट का फैसला आया है। जयभान सिंह पवैया जो आरोपी थे वो बरी हो गए हैं। परिजनों के चेहरे पर खुशी की लहर है। हम बात करने की कोशिश करेंगे उनके जो भाई हैं उनसे।
आरोप में भी तथ्य नहीं था। आरोप के पीछे का जो कारण था श्री राम जन्मभूमि, वो राम जन्मभूमि में जब हिंदू विजयी हो गया, जब कारण ही पहले समाप्त हो चुका, तो ये कारण के ऊपर केस में कोई आधार नहीं था। इसलिए मन में विश्वास था कि इसमें विजय प्राप्त होगी, बरी होंगे। मन में कहीं थोड़ी छोटी बहुत एक परसेंट आशंका थी कि सजा भी हो सकती है, कानून के दोनों पहलू होते हैं, बरी भी हो सकते हैं। तो पूरी तैयारी के साथ गए थे वो, अपने लंगोटी रामायण साथ में, सत्तू भी साथ में लेकर गए थे।
बुजुर्ग पिता भी यहाँ मौजूद हैं, उनके चेहरे पर भी मुस्कान देखी जा रही है। आप बेटा बरी हुए हैं आपके, एक बहुप्रतीक्षित फैसला था, अट्ठाईस साल से इंतजार था। उन्होंने तो कह दिया था कि जो भी फैसला आएगा मंजूर है, अगर मुझे जेल भी जाना पड़े तो जेल जाऊंगा। आप कैसे देखते हैं इस फैसले को?
फैसला हम भी उसी तरह मानते हैं। भगवान राम में आस्था थी, उनको विश्वास था कि फैसला हमारे पक्ष में होगा। हमने गलत तरीके से कोई रास्ता पग नहीं रखा है और न्याय के ऊपर हम विश्वास रखते हैं। तो उसी हिसाब से न्याय मिला है और बरी हुए हैं।
तो एक ऐसे फैसले का इंतजार उनके परिजनों को भी था, उनके समर्थकों को भी था। इस फैसले से वे बेहद खुश हैं। उन्होंने न्यायपालिका के सम्मान में भी कहा है कि उन्हें न्यायपालिका के प्रक्रिया पर पूरी तरीके से भरोसा था। यही वजह।